दाम पे थे
दाम बढ़ाने वाले हैं, एक December से बढ़ाने वाले हैं, तो अगर आपको एक हीरो मोटो की बाइक खरीदनी है सस्ते दाम पर, वो टाइम अब है। फर्स्ट December ऑनवर्ड्स कम से कम पंद्रह सौ रुपए प्रति गाड़ी, तो ये हीरो मोटरसाइकिल और साथ ही साथ हीरो की स्कूटर्स के लिए लागू होगा Price Hike. कंपनी ने ये दरअसल चौथा Price Hike लेने का विचार किया है। इससे पहले इन्होंने सितंबर में भी Price Hike लिया था और उसके पहले के Price Hike हम सब जानते हैं। तो ये फोर्थ Price Hike कंपनी लेकर आ रही है और वो स्टॉक आप रेडार पर रखें। वैसे बजाज ऑटो भी आज रेडार पर रहेगा, लेकिन बजाज के लिए जो खबर है वो थोड़ी सी छोटी है। बजाज दरअसल एक छोटी कंपनी में जिसका नाम है स्नैपवर्क टेक्नोलॉजीज, 93 करोड़ में 40% स्टेक खरीदने वाला है। यहाँ पर कुछ कैश है, कुछ शेयर स्वैप है, आ, लेकिन प्राइमरीली ये जो स्नैपटेक, स्नैपवर्क टेक्नोलॉजीज है, ये एक ऐप डेवलपमेंट कंपनी है जो लार्जली आपके बिजनेस को मोबाइल फर्स्ट में कन्वर्ट करती है। बजाज उसका कितना फायदा उठाएगा, कैसे वो अपने बिजनेस में इसको पिरोएंगे, वो देखना होगा, लेकिन 40% यहाँ पर हिस्सा वो लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये भी स्टॉक आप रेडार पर रखें। लेकिन यहाँ ज्यादा बड़ी खबर वो हीरो MotoCorp वाली ही है।
उसका फायदा इनको भी मिल जाएगा। एक दिग्गज प्लेयर प्रेशर पास ऑन कर रहा है, बजाज ऑटो सेंटीमेंट पॉजिटिव हो जाता है। Sensex-Nifty देख रहा था, धीरे धीरे गिरावट थमने लगी है। पचास, अब तो पैंतालीस पॉइंट के आसपास ही कमजोरी के साथ धीरे धीरे करके कहाँ अस्सी नब्बे पॉइंट दबाव में थे, थोड़ा सा खुलने से पहले रिकवरी मोड पे आता हुआ Sensex-Nifty. चलिए देखते हैं इसकी चाल आगे की, लेकिन हर्षदा बाकी के स्टॉक से न्यूज।
IEX, इसकी हम चर्चा पहले भी करते आए हैं। स्टॉक थोड़ा सा अंडर परफॉर्म कर रहा था, बायबैक पर बोर्ड बैठक थी, बायबैक को अप्रूवल मिल गया है। बायबैक आएगा दो सौ रुपए प्रति शेयर पर। स्टॉक लास्ट क्लोज में 150 पर जाकर टिका था, तो करीब करीब पचास रुपए का प्रीमियम है, लेकिन ये ओपन मार्केट के जरिए बायबैक होगा। कंपनी मैक्सिमम 98 करोड़ दरअसल खर्च करने वाली है, 49 लाख शेयर खरीदेंगे इस पर्टिकुलर बायबैक के जरिए। साथ ही साथ एक भी अप, एक भी अपडेट आया है कि कार्बन मार्केट की बिजनेस अपॉर्चुनिटीज को टैप करने के लिए कंपनी एक होली ओन सब्सिडरी दरअसल शुरू कर रही है भारत में, तो वो भी स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे इस खबर के लिहाज से भी। HDFC life, max life की आप लोग बात कर रहे थे, HDFC life के लिए अपडेट आया है। IRDAI ने एक्साइड लाइफ के साथ दरअसल वो मर्जर को अप्रूवल दे दिया है, तो वो स्टॉक हाल फिलहाल एक्टिव रहा है। पिछले हफ्ते काफी अच्छी तेजी देखने को मिली है, तो इस पर भी आपकी नजरें होनी चाहिए। SBI card भी आप रेडार पर रखें। अक्टूबर का डेटा निकल कर आया है जहां पर तीन लाख उनतालीस हजार कार्ड्स दरअसल कंपनी ने जोड़े हैं, यानी कि 19% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिली है। मंथ ऑन मंथ आंकड़ा नियरली 2.3 से 2.5% के आसपास दिखाई देगा, लेकिन जो मंथली स्पेंडिंग है वो ईयर ऑन ईयर 22% ऊपर है। मंथ ऑन मंथ हम देख रहे हैं फ्लैट, ईयर ऑन ईयर ऊपर इसीलिए क्योंकि पिछला साल लो बेस वाला साल था। मार्केट शेयर 18% पर इंटैक्ट है कंपनी का, और बेसिकली कंपनी ये कह रही है कि आरबीआई सजेस्ट कर रहा है कि हायर बेस के चलते थोड़ा सा स्लो डाउन देखने को मिला है स्पेंडिंग में, उस पर आपकी नजरें होनी चाहिए। L&T financial holdings, यहाँ पर भी एक पूरी जो डील होनी थी वो उसको फाइनल आप कह रहे हैं अंजाम आ, हो, आ, होते हुए देख रहे हैं। एचएसबीसी को इन्होंने अपने म्यूचुअल फंड बिजनेस को बेचा है, प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। इस प्रक्रिया के बाद तीन हजार चार सौ चौरासी करोड़ कंपनी के हाथ आ रहे हैं और साथ ही साथ एक रियलाइज सरप्लस कैश भी आएगा साढ़े सात सौ करोड़ से ऊपर का, तो स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे। इंटरग्लोब एविएशन, इंटरग्लोब एविएशन अपने इंटरनेशनल फुटप्रिंट को और मजबूत करने के लिए दरअसल बोइंग के triple seven, seven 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 aircrafts को एक वेट लीज पर लेने की तैयारी कर रहा है। सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने इनको पहले ही अप्रूवल दे दिया है। आ, ये छह महीनों तक और एक्सटेंड हो सकता है और कंपनी फाइनलाइज कर रही है वो कॉन्ट्रैक्ट वेट लीज का। तो बेसिकली ये इनकी जो विंटर शेड्यूल है उसको और मजबूत करने के लिए आ, ये डील होती हुई दिखाई देगी। लेमन ट्री भी फोकस में, इन्होंने एक फोर्टी फोर्टी टू, बयालीस रूम का दरअसल होटल के लिए एक लाइसेंस अग्रीमेंट साइन किया है। जमशेदपुर में होटल खुलेगा सितंबर 2023 के अंत में, दरअसल ये ऑपरेशनल होगा। लेमन ट्री ब्रांड के अंदर ही ये होटल खोलने वाले हैं। पेटीएम आज फिर रेडार पर रहेगा। दरअसल आरबीआई ने पेटीएम के पेमेंट सर्विसेज को कहा है कि इनके, इनके ऑनलाइन पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए दोबारा अप्लाई करें। अब इसके चलते ये होगा कि आरबीआई ने यह भी कह दिया है कि कोई आप नया मर्चेंट ऑनबोर्ड नहीं करने वाले हैं। इस सिलसिले में ऑनलाइन मर्चेंट्स की ऑनबोर्डिंग पर रोक लग गई है। पेमेंट, इस पेमेंट सर्विसेज या पीपीएसएल जो कहते हैं पेटीएम पेमेंट सर्विसेज को, आ, ये फिर से अप्रूवल लेने के लिए 120 दिन का समय दिया गया है। हालांकि कंपनी कह रही है इस पर्टिकुलर मूव से इनके बिजनेस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन ये स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे जरूर। श्रीराम ट्रांसपोर्ट एक हाल ही की लिस्टिंग है। इसकी एक इकाई ने बैंगलोर बेस्ड सुविलास रियल्टीज को 30 करोड़ में खरीदा है। इस रियल्टर के हाथ में करीब करीब 660 रेसिडेंशियल यूनिट्स हैं जो डेवलपमेंट के लिए आएंगी 6 एकड़ प्लॉट में, तो वो स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे। आखिर में आप अमी ऑर्गेनिक्स पर भी ध्यान दीजिएगा। ये भी एक फेयरली रिसेंट लिस्टिंग और आठ सौ छियानवे का स्टॉक का। फिनलैंड की एक कंपनी फर्मियन के साथ इन्होंने एक डील की है। ये एक multi year multi ton contract है जहां पर अमी का जो दरअसल पेटेंटेड प्रोडक्ट है वो फर्मियन को बेचते हुए दिखाई देंगे। यहाँ पर माना यही जा रहा है कि इसकी मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू भी मल्टी यूरोज में होने वाली है, मल्टी मिलियन यूरोज में होने वाली है और साथ ही साथ एफ आई ट्वेंटी फोर से दरअसल इसका फायदा कंपनी को लगता हुआ दिखाई देगा। तो वो फिलहाल आप स्टॉक रेडार पर रखें। एक लार्ज डील में वीनस पाइप एंड ट्यूब्स में बीएनपी पारिबा ने करीब करीब 3.2% स्टेक खरीदा है। ये साढ़े छह सौ रुपये प्रति शेयर के आसपास सौदा हुआ। हालांकि यहाँ पर हेमंत शाह करके एक निवेशक है, उन्होंने साढ़े छह लाख शेयर बेचे जो बीएनपी पारिबा ने खरीदे हैं। जेके सीमेंट की ओर से अपडेट आया था कि इन्होंने एक दो मिलियन टन की पर एनम की कैपेसिटी वाली एक सीमेंट ग्राइंडिंग यूनिट को कमीशन कर दिया है उत्तर प्रदेश में, तो वो भी स्टॉक आप रेडार पर रखें।
रखिए भाई इन सब स्टॉक।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।